मैं बहुत बड़ा बेवकूफ हूँ यार, बहुत बड़ी दिक्कत आ चुकी है। minecraft को बढ़िया बनाने के चक्कर में मैंने इस नॉर्मल ज़ॉम्बी पे एक्सपेरिमेंट कर दिया और जरा देखो यार ये कैसा खुखार बन चुका है, ये पूरे वर्ल्ड को तबाह कर देगा। मेरे को नहीं पता कि इससे कैसे बच सकता हूँ, लेकिन मेरे को कुछ ना कुछ तो जल्दी से करना ही पड़ेगा। आज तो शायद भाई मेरा बचना मुश्किल है। वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि पता चले कि मैं जिंदा रह भी पाता हूँ या नहीं। एंड मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ, जो ये बैकग्राउंड में खतरनाक सा म्यूजिक चल रहा है ना, ये तभी बजता है जब ये खतरनाक सा ज़ॉम्बी हमारे आसपास होता है। वेल ये सब छोड़ो, मेरे को लेबोरेटरी को पूरा कवर करना पड़ेगा। एक काम करता हूं, मैं आयरन बार्स की मदद से इस पूरी लेबोरेटरी को कवर कर देता हूं, जिससे कि उस ज़ॉम्बी को इस लेबोरेटरी से बाहर निकलने में काफी ज्यादा टाइम लग जाए। एंड उतने टाइम में मैं अपने लिए कुछ ना कुछ ऐसा जुगाड़ बना लूं जिससे कि मैं बच सकता हूं। ओ गॉड, तो काफी ज्यादा मेहनत करने के बाद ये आखिरी आयरन बार्स भी मैंने लगा दिए हैं और जरा देखो पूरी लेबोरेटरी मैंने यहाँ पर कवर कर दी है। एंड I guess यहाँ से ज़ॉम्बी को निकलने में बहुत टाइम लगने वाला है अब। तो बस अब एक काम करता हूँ, यहाँ से दूर भाग जाता हूँ और अपने लिए कोई एक सेफ बंकर बना लेता हूँ। तो मैं फाइनली यहाँ पर बच बचा के आ तो गया हूँ, लेकिन यार देखो यहाँ पर रहने वाले लोग, इनको बिल्कुल नहीं पता कि कितनी बड़ी मुसीबत आ चुकी है। वेल ये सब छोड़ो, इनके घर देखो जरा यार, ये बिल्कुल भी प्रोटेक्टिव नहीं है। तो मैं एक काम करता हूँ, जमीन के अंदर थोड़े बहुत गड्ढे खोदने पड़ेंगे मेरे को, क्योंकि मैं यहाँ पर एक अंडरग्राउंड बंकर बनाने वाला हूँ। यस गाइस, एक वही चीज है जो हमको बचा सकती है। एंड उसके लिए मेरे को जमीन में एक काफी बड़ा एरिया चाहिए होगा, जिसके लिए मेरे को यहाँ से काफी सारे ब्लॉक्स हटाने हैं। तो यहाँ पर हमने ठीक ठाक सा एक एरिया तो बना दिया है, लेकिन अभी भी भाई मैं बिल्कुल प्रोटेक्टिव नहीं हूँ। तो एक काम करते हैं, यहाँ पर लैडर लगा देते हैं एंड लैडर के ऊपर चढ़ के मैं जाऊंगा और इस गड्ढे की एंट्रेंस पे मेरे को एक प्रोटेक्टिव डोर लगाना पड़ेगा, क्योंकि इस टाइम पे मैं बिल्कुल भी सेफ नहीं हूँ। एंड जो मैंने डोर लगाया है वो एक लेवर से खुलता है, जो कि काफी बढ़िया बात है। तो इस डोर को बंद करते हैं और नीचे हमारा और थोड़ा बड़ा एरिया बनाते हैं। लेकिन यार जरा ये देखो, यहाँ पर दीवारों में ना स्टोन ब्लॉक्स लगे हैं जो बिल्कुल भी काम की नहीं है। तो इन सबको तोड़कर मैं एक बंकर वाले ब्लॉक्स लगाने वाला हूँ, क्योंकि वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, उनको कोई भी नहीं तोड़ सकता है। तो जितनी भी यहाँ पर दीवार है इनके सारे ब्लॉक्स मैं तोड़ने वाला हूँ, क्योंकि हमको चाहिए थोड़ी हाई लेवल वाली security।
A few minutes later.
एकदम परफेक्ट, ये रूम काफी ज्यादा सेफ है फिलहाल तो। तो एक काम करते हैं, पहले जरा सीढ़ियों से ऊपर जाते हैं और जो ये हमारा डोर है ना भाई, इसको भी प्रोटेक्ट करने के लिए मैं इनके चारों तरफ ही स्टील वाले ब्लॉक्स लगाने वाला हूँ, जिससे किसी को भी इजीली ये डोर ना दिखे। नाइस यार, हमने काफी अच्छी प्रोग्रेस कर ली है, लेकिन अभी हमको बहुत सारा काम करना है। एंड गाइज मैंने अंदर बंकर के यहाँ पर लाइट्स भी लगा दी हैं, जिससे यहाँ पर अंधेरा ना हो। लेकिन अभी आता है मेन काम, इस बंकर के नीचे भी मेरे को एक अंडरग्राउंड एरिया बनाना पड़ेगा, जिससे कि मैं अपने साथ साथ इन विलेजर्स को भी यहाँ पर रख सकूं। तो शुरुआत करते हैं यहाँ से, हमको जमीन में कुछ गड्ढे करने हैं एंड मैं काफी बड़ा एरिया बनाने वाला हूँ, कुछ इस तरीके से। देखो कितना बड़ा एरिया है हमारे पास, बढ़िया। ये रूम देखो कितना बड़ा है, लेकिन यहाँ पर भी अंधेरा है।
यार ये तो ज्यादा ही काला हो गया।
कोई बात नहीं, इसका सॉल्यूशन है, सिंपली हमको यहाँ पर भी लाइट्स लगा देनी होगी। एकदम परफेक्ट काम हो गया। ये रूम मैंने पता है क्यों बड़ा बनाया है, क्योंकि इसके बीच में मैं एक दीवार डालने वाला हूँ और वो दीवार किस लिए काम आएगी ये तो अभी आपको पता ही चल जाएगा। लाइक दीवार डलने के बाद इस साइड हमारे पास एक छोटा सा कमरा है जिसका हम यूटिलाइजेशन करने वाले हैं, क्योंकि हमको नहीं पता कि हमको बंकर में कितने दिन के लिए रहना पड़ सकता है। तो यहाँ पर मैं ना फार्मिंग करने वाला हूँ, ताकि यहाँ पे रहने वाले विलेजर्स और साथ ही साथ मैं भूख से ना मर जाए। चलो अब यहाँ पर इनके बीच में पानी भरते हैं और जो ये डर्ट ब्लॉक्स हैं इनको हो से ठीक करके यहाँ पर सीड्स लगा देते हैं कुछ इस तरीके से। खाने की वजह से तो हमको कोई दिक्कत नहीं होने वाली, 100% कह रहा हूँ। अब बारी आती है सोने की, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे विलेजर्स आएंगे तो हमको यहाँ पर बेड्स भी काफी सारे बनाने पड़ेंगे। तो बिल्कुल कोने में मैं काफी सारे बेड्स लगाने वाला हूँ जिनको हम बंकर बेड्स कहते हैं। वेल, जिन जिन लोगों ने स्क्विड गेम देखी है उनको भी पता होगा कि उस गेम के अंदर भी ऐसी बेड्स होते हैं। किस किस ने देखी नीचे कमेंट में बता भी दो। खैर ये सब छोड़ो, बेड्स के ऊपर आने के लिए मैं यहाँ पर लेडर लगा देता हूँ। सो गाइस जरा एक बारी ऊपर जाते हैं एंड जरा ये देखो, ये जो ब्लॉक्स है ना इनको हटा के मेरे को इसका डोर यहाँ पर लगाना होगा जिससे कि हम अंडरग्राउंड वाले बंकर में जा सके। एकदम परफेक्ट काम हो गया अभी तो। तो चलो यार एक बारी बंकर के बाहर जाके देखते हैं। अभी तो माहौल बिल्कुल शांत लग रहा है। वेल तो हम एक काम करते हैं, इन सारे विलेजर्स को अपने बंकर के अंदर ले जाते हैं। तो जो आपको ये बोट दिख रही है इसमें मेरे को एक एक करके विलेजर्स को बिठाना है एंड फिर बोट को बंकर वाले गड्ढे के पास ले जाना है और फिर उस बोट को इस गड्ढे में कुदा देना है। तो चलो अब एक विलेजर तो यहाँ पर आ चुका है। अब इस बोट को तोड़ के मेरे को वापस ऊपर जाना होगा और ऐसे एक एक करके मेरे को सारे विलेजर्स को इस गड्ढे में ले जाना है। यार ये बड़ा ही बोरिंग काम है, लेकिन फाइनली मैं एक एक करके सारे विलेजर्स को इस बंकर के अंदर ले आया। बट यार ये कहते हुए थोड़ा सा दुख हो रहा है कि हमको इस आयरन गोलम को बाहर ही छोड़ना पड़ेगा क्योंकि हमारी प्रोटेक्शन में हेल्प करेगा। लेकिन उदास होने वाली कोई भी बात नहीं है क्योंकि इसके आसपास मैं काफी सारे और आयरन गोलम्स को स्पॉन करने वाला हूं एंड ये सारे आयरन गोलम मिलके उस खुखार ज़ॉम्बी की बैंड बजा देंगे। जरा देखो कितने सारे आयरन गोलम्स हैं एंड इन आयरन गोलम्स को अपने बंकर के गेट के पास ही बांध देता हूं जिससे कि भाई हमको प्रोटेक्शन मिल सके। तो चलो गाइज ये तो हो गया, लेकिन अब चलते हैं बंकर के अंदर और देखो कितने सारे विलेजर्स हैं। तो हम एक काम करते हैं, इनको अंडरग्राउंड ले जाते हैं। तो मैं एक काम कर देता हूं कि अंडरग्राउंड में ना गड्ढा करके पानी भर देता हूं और फिर सिंपली मैं जैसे ही ब्लॉक तोड़ूंगा ये सारे विलेजर सीधा नीचे गिरेंगे। तो यहाँ पर तो मैंने पानी भर दिया है, चलो अब इन ब्लॉक्स को तोड़ते हैं। ये देखो हमारे विलेजर्स नीचे गिरना स्टार्ट हो गए हैं और मैंने सक्सेसफुली इन सारे विलेजर्स को इस बंकर के अंदर ले आया। एंड यार मेरी कैलकुलेशन थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी क्योंकि यहाँ पर बेड्स कम पड़ गए हैं, तो मैंने थोड़े बहुत और बेड्स लगा दिए हैं जिससे कि ये सारे विलेजर्स रात को सो सकें। अब मैं काम करता हूँ, बंकर के साइड में एक बड़ा सा पिलर बनाने वाला हूँ क्योंकि इस पिलर के ऊपर चढ़ के मैं देख सकता हूँ कि हमारा ज़ॉम्बी किस साइड पे है। ओके तो लैडर वैडर लगा के मैंने एकदम तगड़ा सा पिलर तो रेडी कर दिया है और अपनी प्रोटेक्शन के लिए भी मैं यहाँ पर डिस्पेंसर का एक ऐसा सिस्टम रेडी कर देता हूँ जिससे कि एक क्लिक में मैं मस्त तरीके से इक्विप्ड हो जाऊं। तो फिलहाल गाइज अब तो मैं रेडी हूं और ये सारे के सारे विलेजर्स भी एकदम सेफ हैं। तो यार ये पूरा एक दिन हो गया था एंड मैं अपनी फार्मिंग वगैरह कर रहा था। मैं जैसे ये सब कर रहा था तभी एकदम बंकर पूरा हिलने लग जाता है और फिर से मेरे को बैकग्राउंड में वही खतरनाक सा म्यूजिक सुनाई देता है। इसका मतलब वो ज़ॉम्बी हमारे बंकर के पास आ रहा है। तो मैं तुरंत एकदम इक्विप्ड होके तुरंत अपने बंकर से बाहर आ जाता हूँ और जरा वो देखो, वो खड़ा है खूंखार सा ज़ॉम्बी एंड मैं उसको एरो से शूट जैसे ही करता हूँ वो एकदम जंप मार के मेरे पास आ जाता है। एंड मैं इस टाइम इतना डर गया था कि मैं डायरेक्ट बंकर के अंदर चले जाता हूं और इस टाइम पे मैं समझ गया था कि इससे निपटना बहुत मुश्किल है। तो मैं नीचे विलेजर्स को चेक करता हूं, तब भी एक गेट में से विलेजर बाहर निकल जाता है। मेरी मुसीबत अब और बढ़ गई क्योंकि ये विलेजर को अंदर ले जाने के चक्कर में बाकी भी बाहर निकल सकते हैं और बिना बात के सारे विलेजर्स मारे जाएंगे। तो मैं घबराहट में जल्दी से बाहर जाता हूं और देखता हूं कि भाई दो गोलम जो ज़ॉम्बी को रोक कर रख रखे हैं। तो यही मेरे लिए एक अच्छा टाइम था, मैं भी पीछे से खड़े होकर इसको एरो से शूट कर रहा था, लेकिन भाई ये और खतरनाक होता जा रहा है। तो मैं एकदम बचने के लिए एक विलेजर के घर में घुस जाता हूँ ताकि मैं थोड़ी देर के लिए सेफ रह सकूं। और जो ये खिड़की है मैं यहाँ से उस ज़ॉम्बी को मारने की कोशिश करता हूँ, लेकिन भाई वो सीधा कूद के मेरे घर के ऊपर आ जाता है। एंड मैं जैसे ही घर के बाहर निकलता हूँ तो मैं एक चीज नोटिस करता हूँ कि भाई ये ज़ॉम्बी रुक चुका है। तो मेरे को लगा कि भाई अपनी ये हेल्थ तो रिजनरेट नहीं कर रहा है, तो मैं जल्दी से जाके इसके ऊपर अटैक करता हूँ और ये वापस से उठ जाता है। और ये इतना ज्यादा पावरफुल है कि भाई आसपास के गोलम्स को अपनी पावर से हवा में उड़ा दे रहा है। और यहाँ तक कि मैं भी इसके अटैक के चपेटे में आ जाता हूँ। भाई इस टाइम मेरे हाथ में कोई कंट्रोल नहीं है, मैं हवा में उड़ रहा हूँ और ये कूद कूद के मेरे ऊपर अटैक कर रहा है। तो इस टाइम पे लग रहा था कि यार इस वर्ल्ड को तबाह होने से अब कोई नहीं रोक सकता। और जैसे ही मैं इसकी पावर से बच के नीचे जमीन पे गिरता हूँ, ये आसपास स्पाइडर और ज़ॉम्बी स्पॉन कर देता है। भाई ये बहुत खतरनाक है। मैं अपनी जान बचा के इस टावर के अंदर चढ़ जाता हूँ, लेकिन ये वहीं से मेरे ऊपर अटैक कर रहा है अपनी खतरनाक आग के गोले। और तो और भाई ये एरोज भी मेरी खिड़की पे फेंक रहा है। भाई ये मेरे पीछे पड़ चुका है। और मेरी किस्मत अच्छी थी, जैसी मैंने नोटिस करा इसकी हेल्थ के ऊपर वो बिल्कुल खत्म हो चुकी है। इसका मतलब आयरन गोलम्स ने उसको संभाल लिया है। और जैसे ही मैं बाहर जाता हूँ ये भाई तड़पते तड़पते मर चुका है। गॉड मैं बच भी गया, मेरे को यकीन नहीं हो रहा है। और जरा बंकर का हाल देखो, मैं जल्दी से बंकर के अंदर जाता हूँ कि कोई मरा तो नहीं है, बट किस्मत अच्छी थी कि भाई सारे बच चुके हैं, जान बची लाखों पाए। आज के बाद ऐसा एक्सपेरिमेंट नहीं करूंगा। वेल भाई मैंने पूरे वर्ल्ड को बचा लिया, उसके लिए एक लाइक तो बनता ही है ना। तो जल्दी से वीडियो को लाइक करो और सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत भूलना। तब तक के लिए बाय बाय।